हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं की फसल बेचने के बाद 10 लाग रुपे बेजे थे लेकिन उसे ब्लैक मेल कर रही यूदियों की चुंगल में फसकर आरोपी ने 10 लाग रुपे दे दिया इसके बाल उसने लूट की वारदात की जूटी सुचना सदर्थाने को दे दी जाच करने गई बाद मेर पुलिस को तता कतित पीडि संधिंग लगा और मामले में गंबीरता से पूस दाच करने पर वारदात की जूटी कहानी बनाना स्विकारा पुलिस ने 10 लाग रुपे जब्द 3 आरोपियों को गिरफ्तार कर जाच शुरू कर दी सदर्थानादिकारी राम निवास ने बताया कि मंगलवार रात को तगा राम पुत्र गमंडा राम जाती जाट निवासी मीटी बेरी के जरिये टेलीफोन सूचना दी की वह बाड मेर से बाबुलाल पुत्र हजडी राम जाती जाट निवासी मीटी बेरी के जीरे के 10 लाग रुपे उसके बाई डूंगा राम के पास से लेकर मेरा दूद का ट्रोला लेकर गाउ जा रहा था सरहत कगाउ में एक बुलेरो कैमपर गाड़ी जिसमें चार वेक्ती नकाब पोश सवार होकर आयवा उसको रुखवा कर दस लाग रुपे लूट कर ले गए हैं घटना की इतला मिलने पर ठाना सदर बाड मेर से ठाना अधिकारी रामनिवास पुलिस ठाना अधिकारी में जापता के तुरंत रवाना होकर सरहत कगाउ घटना स्थल पर पहुच घटना की जानकारी प्राप्त की गई इस लूट की घटना को गंबीरता से लेते हुए नरपत सिंग अतिरिक्त पुलिस अधिशक बाड मेर एवं आनन्द सिंग राशपुरोहित वृत्ता अधिकारी वृत्त बाड मेर के निर्दर्शन में अलग-अलग टीमें गठित कर माल मुल जिमानों की तलाश करवाई इवं घटना की घंबीरता को देखते हुए पुलिस कंट्रोल रूम बाड मेर को निर्दर्शित कर तुरंद जिले में नाका बंदी करवाई गई गठित पुलिस टीम द्वारा घटना स्तल पर बारीकी से रिरिक्षिन किया गया तो घटना स्तल पर भी किसी दूसरी घाड़ी के टायर मार या घटना के कोई अलामत नजर नहीं आ रहे थे पुलिस टीम द्वारा गेहन अनुसंधान करते हुए प्रातित आगराम सिप गनता से पूस्ताच करने पर वो बार बार अपने बयान बदलने लगा जिस पर शक होने से पुलिस टीम द्वारा उक्त पीडित को पूस्ताच एवन अनुसंधान हेतु तलब कर थाना लाकर गन से पूस्ताच कीज गई पूस्ताच के दर्वान बताया कि खुद के पिछले 7-8 साल पहले होली एवं ललीता नाम की लड़कियां से दोस्ती हो गई थी मैं इन दिनों लड़कियों से मेरा पीछा चुड़ाने लगा तो ये दोनों लड़किया मुझे ब्लैकमेलिंग कर मु अपरण कर लिया है वे लोग होली को चुड़ाने के लिए एवेज में 10 लाग रुपे मांग रहे हैं आप कल के तारीख में अगर 10 लाग रुपे मेरे को नहीं दिये तो मैं तेरे खिलाफ जूटा मुकदमा करवा दूंगी ललीता से मेरी धंकियों को लेकर पीडित तगार से प्राप्त कर बाबुलाल के घर पहुचाने का कहर बार मेर में ललीता को जस्तेर धाम के पास 10 लाग रुपे दे दिये उसके बाद मुल्जिम तागाराम अपनी पीकप गाड़ी लेकर बार मेर से कगाउ होता हुआ अपने घर जा रहा था कि रास्ते में उक्त लूट की मुझाल धर जूटी घटना बता कर सूचना दे गई मुल्जिम तागाराम के पूस्तार के अनुसार ललीता वहोली को दस्तायाब कर पूस्ताश की गई तो उक्त दोनों ने जूटीम तागाराम को ब्लैक मेइलिंग कर उसे 10 लाग रुपे लेना सुविकार कि जिस पर रूप्त तीनों मुलजी मानों तगाराम ललीता वो होली को गिरफतार कर लूट की पूरी वारदात का खुलासा कर दिया जागरू टीवी के समधाता से बाड मेर सदर्थाना अधिकारी राम निवास इनका कहना है कि बोलगर शोहर चार विक्ति आये जिनों मेरे साथ लूट की तो बतना की गंपीट अब देख के ले मौके पहुंचे और इस्तितवारी किसे इरिक्षण किया गया विडिते अब्यान लिए कि बैयानों में कुछ वीरदवास और संदिक्ता लगी तो गहनता से बढ़ना की तरी मेरे मेरे में इसके काफसलिए साथ आठ साल से संबढ़ और अब्याम पर शादिया होगा जोगी इंदू बहांट होगे रफ्ते से मांग तरह कि अगता प्रके में तेरे ते दिमार्ट बढ़ते हैं बढ़ने घ्र दसलाग उग्स्तित रिश्तित कि इस इस परिवार मिंग भाई है वाई वाई रम राम जिसने उंजा में जीरा बेच था उसके भाईगा मदा ने बाड़ मेर में ब्हुगा राम राम का तो पैसे पड़ते और यह यह तगारम जूद का क हम करता है को गाउन से बाढ़ने रहता बाढ़नी संद्र जाता दखता है जब तु प्रावन अब यह वात स्पी प्रण अवापस ने कि मेरे पेमेट के बाई मुद के पास पड़ा ओले चाहिए जागरुग टीवी के बाड मेरसे ठाकरा रा मिघावल की रिपोर्ट जो ढ ओम मेरसे ठाकरा क्यात्त्得 यावल की रिपोर्ट निमस के बाड मेरसे ठाकर यावल की रिपोर्ट यहावल की रिंज मेरसेंगंगे ऴयावल